The alter ego effect, the power of secret identities to transform your life. Introduction. American football और बेसबॉल दोनों के इकलौते ऑल स्टार प्लेयर बो जैक्सन का एक सीक्रेट है। इनफैक्ट ये सीक्रेट और भी कई फेमस सेलिब्रिटीज ने भी शेयर किए हैं जिन्हें आप शायद पहचानते हैं। एग्जाम्पल के लिए बियॉन्से और कोबी ब्रायंट। बो का सीक्रेट यह है कि उन्होंने अपनी पूरी लाइफ में कभी भी फुटबॉल नहीं खेला। जब वह फील्ड में जाते हैं तो कोई और दूसरा शख्स उनके अंदर हावी हो जाता है। ये शख्स है बो का alter ego. Alter ego के बारे में आपने शायद टीवी और फिल्मों में सुना होगा। कई लोग alter ego को यूज कर सक्सेस पाते हैं। वे भी बो की तरह alter ego की वजह से इतिहास रचते हैं। इस समरी में आप alter ego के पावर के बारे में जानेंगे और अपना alter ego बनाना भी सीखेंगे। What's your phone booth moments? आपने alter ego के बारे में सुना होगा। Alter ego का मतलब है किसी इंसान की दूसरी या ऑल्टरनेटिव पर्सनैलिटी। ये अक्सर कॉमिक बुक्स, मूवीज, यहाँ तक कि गानों में भी यूज किया जाता है। Alter ego रखने वाला सबसे पॉपुलर कॉमिक कैरेक्टर सुपरमैन है। जब उनके सामने कोई विलन होता है तो ऑफिस जाने वाला वो आम सा शख्स क्लार्क केंट सुपरमैन बन जाता है। तो ऑथर टॉड आपसे पूछ रहे हैं कि यहाँ alter ego कौन है, सुपरमैन या क्लार्क केंट? बहुत से लोग झट से जवाब देंगे कि यहाँ alter ego सुपरमैन है। ज्यादातर लोग alter ego रखने वाले लोगों को कूल मानते हैं। उन्हें लगता है कि alter ego शायद वह है जिसके पास कोई स्पेशल पावर है, या वो कोई ऐसा शख्स है जो हमेशा बुराई को हरा देता है। लेकिन लोगों का यह अंदाजा गलत है। असल में टॉड के हिसाब से असली alter ego क्लार्क केंट है। सुपरमैन ने क्लार्क केंट का alter ego बनाया क्योंकि वह इंसानों को करीब से समझना चाहता था। वह किसी का ध्यान अपनी ओर खींचना नहीं चाहता था और इंसानों से घुल मिल जाना चाहता था। लेकिन यह सब क्यों मायने रखता है? ऐसा इसलिए क्योंकि लाइफ काफी मुश्किल होती है। आपको सभी चीजों को बैलेंस करने के लिए और अपना मनचाहा काम करने के लिए alter ego की जरूरत है। जिंदगी में आपको बहुत से रोल निभाने होते हैं और जिम्मेदारियां भी उठानी होती हैं, फिर चाहे वह एक बच्चे के तौर पर हो, माँ बाप के तौर पर, वर्कर या फिर लवर के तौर पर। इसके अलावा फैमिली और सोसाइटी की उम्मीदें तो हैं ही। Alter ego से आपको उन चीजों को हासिल करने में मदद मिलती है जिन्हें आप हासिल करना चाहते हैं। कई फेमस सेलिब्रिटी, एथलीट्स और इन्फ्लुएंशियल लोगों का भी alter ego होता है। जिंदगी में कुछ ऐसे पल होते हैं जो आपको बना या तोड़ सकते हैं। इन पलों के दौरान लोग इतने ज्यादा प्रेशर में होते हैं कि वो अक्सर टूट भी जाते हैं। दूसरे शब्दों में कहे तो वे अपनी लाइफ के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट से दूर भाग जाते हैं या फिर नर्वसनेस और डर की वजह से फेल हो जाते हैं। ऐसा ही केस है पंद्रह साल के बास्केटबॉल प्लेयर एंथनी का। एंथनी एक राइजिंग स्टार था। वह अपने स्कूल का बेस्ट बास्केटबॉल प्लेयर था। अलग अलग नामी गिरामी स्कूलों के स्काउट्स ने पहले से ही एंथनी को अपनी टीम में शामिल करने के लिए नजर में रखा हुआ था।
सबका ध्यान एंथनी पर होने के बावजूद वो एक अच्छा टीम प्लेयर था। उसे अपनी टीम के दूसरे प्लेयर्स के गेम को बेहतर बनाने की जरूरत थी। जो भी एंथनी को खेलते हुए देखता वो अवाक रह जाता। वह इतना टैलेंटेड, ब्राइट और हार्ड वर्किंग था। लेकिन उसकी एक प्रॉब्लम थी। जब भी गेम किसी सीरियस सिचुएशन में होती तो एंथनी घबरा जाता। ये उसके लिए विनिंग शॉट मारने का मौका हो सकता था, लेकिन एंथनी बॉल को दूसरे प्लेयर को पास कर देता था। इतने अच्छे टैलेंटेड प्लेयर के लिए ये एक सुनहरा मौका होता था जिसे वह खो देता था। एक दिन प्रैक्टिस के दौरान एंथनी के कोच उस पर चिल्लाने लगे। एंथनी ने एक बार फिर से एक जरूरी पॉइंट पर बॉल अपने टीम मेंबर को पास कर दिया था। गुस्से में कोच ने कहा कि काश एंथनी टीम के दूसरे प्लेयर जेम्स की तरह होता, जो बॉल को शूट करने में कभी नहीं हिचकिचाता था। वो पल एंथनी के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। विनिंग पॉइंट पर शूट करने से हिचकिचाते हिचकिचाते अब वह थक चुका था। वो इस डर से उब चुका था। इसलिए एंथनी ने todd herman से मुलाकात की। एंथनी ने टॉड के बारे में न्यूज़पेपर और टीवी पर देखा था। एंथनी अपना alter ego बनाना चाहता था ताकि वह गेम कोर्ट में अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सके। अपना alter ego बनाने के लिए आपको अपने अंदर झांकना होगा। आपके अंदर हमेशा एक आवाज होती है जो आपको बताती है कि आप क्या हासिल कर सकते हैं और क्या नहीं। आपके अंदर एक हीरो होता है जो आपको आगे बढ़ने से नहीं रोकता। इस हीरो को आप alter ego से अनलॉक कर सकते हैं। लेकिन आखिर आप alter ego पा कैसे सकते हैं? The power of the alter ego effect. College के दिनों में इयान को टेनिस खेलने का जुनून था। वह इसमें काफी अच्छा था और जो भी उसे खेलते देखता वो उसके हुनर को देखकर हैरान हो जाता। इयान प्रोफेशनल तौर पर टेनिस खेलना चाहता था, लेकिन कुछ था जिसने उसे ऐसा करने से रोका हुआ था। इसलिए लोग कहते कि उसका टैलेंट बेकार जा रहा था। ऐसा इसलिए था क्योंकि इयान को हार बर्दाश्त नहीं था। कोर्ट में हारने पर वह पागल हो जाता था। वह अपना रैकेट तोड़ देता, चिल्लाने लगता और मारपीट पर उतारू हो जाता था। क्या आप जानते हैं कि इयान ऐसा क्यों करता था? ऐसा इसलिए क्योंकि उसे लगता था कि जब भी वह कोई मैच हारता है तो वह एक फेलियर है। वो नहीं चाहता था कि फेल होना उसकी पहचान बन जाए। जब भी वह हारता, उसे लगता था कि वह किसी काम का नहीं है। जब आप कुछ हासिल करने में नाकाम होते हैं तो शायद आप भी ऐसा ही महसूस करते हैं। इससे पहले कि आप एक alter ego बनाएं, आपको कुछ बातें जानना जरूरी है। सबसे पहले आपको कोर सेल्फ के कॉन्सेप्ट को समझने की जरूरत है। कोर सेल्फ वह है जहां सब कुछ मुमकिन है। हम इंसान हैं और हमारे पास सोचने की और चीजों को बनाने की काबिलियत होती है। आपके कोर सेल्फ के अंदर आपके सपने और इच्छाएं रहते हैं। आमतौर पर आपके अंदर छुपा हुआ मोटिवेशन ही इस कोर सेल्फ पर अपना असर डाल सकता है।
क्या आपने कभी कुछ ऐसा किया है जिसे करने के लिए आपके पास कोई स्ट्रांग रीजन नहीं था? आप बस उसे करना चाहते थे। इसका मतलब है कि ये आपके अंदर का मोटिवेशन था। आपके अंदर कई फैक्टर होते हैं जो मोटिवेटर का काम करते हैं, जैसे कि आप आगे बढ़ना चाहते हैं और बेहतर बनना चाहते हैं, आप चीजों के बारे में जानना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं, या शायद आप किसी पल में खो जाना चाहते हैं और मजे लेना चाहते हैं। ये सब कितना सिंपल और सीधा है, है ना? अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आप बस उसे कर गुजरना चाहते हैं, लेकिन जब आप असली में उसे करने जाते हैं तो ऐसा बहुत कम होता है कि आप उसे पूरी तरह कर पाएं। आप डिसाइड नहीं कर पाते और डर जाते हैं। आपको समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आप सिर्फ अंदर के मोटिवेशन की वजह से मोटिवेट नहीं हो सकते। बहुत से इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर होते हैं जो आपकी सोच और आपके काम पर अपना असर डालते हैं। todd herman इन फैक्टर्स को फील्ड ऑफ प्ले कहते हैं। ये फील्ड ऑफ प्ले एक गोल सर्कल जैसा होता है जिसमें कई लेयर यानी परतें होती हैं। खासतौर पर इसमें चार लेयर होते हैं। फर्स्ट लेयर दो चीजों से बनी है, आपका कोर सेल्फ और कोर ड्राइवर लेयर। आपके core circle field of play में आपका कोर सेल्फ होता है। आपकी काबिलियत ही कोर सेल्फ है। ये आपके अंदर की वो बातें हैं जिन्हें आप मुमकिन बना सकते हैं। कोर ड्राइवर लेयर आपके अंदर के वो मोटिवेटर्स हैं जिनके बारे में ऊपर बताया गया था। फर्स्ट लेयर में वह चीजें हैं जिनकी आप केयर करते हैं और जिनसे आप खुद को जोड़कर देखते हैं। यही वह जगह है जहां आपको अपनी लाइफ का पर्पस मिलेगा। आपको क्या मोटिवेट करता है, आपको यही लेयर बताता है। सेकंड लेयर आपके भरोसे की है। आप अपने आप को और अपने आसपास की दुनिया को किस नजर से देखते हैं, सेकंड लेयर इसी से बना है। यह वह जगह है जहां आपकी ओपिनियन, वैल्यू, आपकी सोच और उम्मीदें पाई जाती हैं। थर्ड लेयर है एक्शन का लेयर। इसी से आप दुनिया के सामने खुद को दिखाते हैं। ये आपकी स्किल, एबिलिटी यानी काबिलियत, बिहेवियर और रिएक्शन से बना है। फोर्थ और सबसे बाहर का लेयर है फील्ड ऑफ प्ले। ये लेयर बाकी के सभी लेयर्स को कवर करता है क्योंकि यही वो माहौल है जिसमें आप रहते हैं। दूसरे शब्दों में यह आपका असली एनवायरनमेंट है जिनमें शामिल हैं आपके हालात, आपके आसपास के लोग और लोगों की उम्मीदें। यही सारे लेयर्स आप पर अपना असर डालते हैं। इन लेयर्स के असर ही तय करते हैं कि आप कैसे काम करेंगे, कैसे सोचेंगे और क्या महसूस करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपको अपना मनचाहा काम करने से रोक रही हैं। इन लेयर्स को जानने के बाद आपको यह पता चला कि जरूरी पलों में आपको अपना कौन सा पहलू सबके सामने लाना है। दूसरे शब्दों में अब आपको मालूम है कि आप अपने alter ego को कैसे बाहर ला सकते हैं।
आपके कंधों पर कई सारी उम्मीदें और जिम्मेदारियां हैं। जब भी आपको इन जिम्मेदारियों को उठाते हुए या फिर उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश करते हुए हिचक हो या डर लगे तो अपना alter ego use कीजिए। इस alter ego को आप अपना अलग रूप मान सकते हैं। इस तरह आप अपने डर पर काबू पा सकते हैं और कोई और होने का दिखावा कर सकते हैं। कई स्टडीज से पता चला है कि इस तरह सोचना काफी असरदार होता है। एक स्टडी की गई थी जिसमें बच्चों को एक बॉक्स को अनलॉक करने को कहा गया था। इन बच्चों को ढेर सारी चाबियां दी गईं। असल में इनमें से कोई भी चाबी उस बॉक्स की थी ही नहीं। इन बच्चों में से एक ग्रुप को खुद को सुपरहीरो मानने के लिए कहा गया और दूसरे ग्रुप को कुछ नहीं कहा गया। जिस ग्रुप को अपने फेवरेट सुपरहीरो की तरह बनने को कहा गया था, उन्होंने बॉक्स पर काफी वक्त लगाकर काम किया और उन्होंने शांत होकर एक जिद के साथ काम किया, जबकि दूसरे ग्रुप ने जल्दी ही हार मान ली। तो आप ये देख सकते हैं कि पावर ऑफ आइडेंटिटी आपको कितना फायदा पहुंचा सकती है। बियॉन्से जैसी फेमस सेलिब्रिटी भी यही करती हैं। आप ऐसा मान सकते हैं जैसे आप में कोई कमी नहीं है और आप जो कुछ भी करना चाहते हैं वह कर सकते हैं। अपना alter ego बनाकर आप अपना माइंडसेट चेंज कर सकते हैं। यह ही अनुसृति को डब्ल्यू माइंडसेट और वो माइंडसेट की बात आती है। ओ माइंडसेट तब माना जाता है जब आप नेगेटिव इमोशंस में बहकर किसी काम को करते हैं, जैसे कि आप किसी गोल को पूरा करने से खुद को रोकते हैं क्योंकि आप नाकाम होने से डरते हैं। ये आपको अपनी असली पोटेंशियल, आपकी काबिलियत को पहचानने से रोकता है। दूसरी तरफ वो माइंडसेट एक पॉजिटिव और ग्रोथ माइंडसेट है। इसमें आप में पॉजिटिव इमोशंस भरा होता है और आप बेहतर बनने के लिए काम करते हैं। आपको यकीन होता है कि आप चैलेंजेस का सामना कर पाएंगे। ये माइंडसेट आपको alter ego तैयार करने में हेल्प करता है। alter ego आपको आगे बढ़ना और अपने डर पर काबू पाना सिखाता है। ये आपको आपकी काबिलियत पर फोकस रखने में हेल्प करता है। पूरी दुनिया ऐसे ही काम करती है। हर कमजोरी के लिए एक ताकत जरूर होती है। यहाँ उजाला है और अंधेरा भी। ये दुनिया ऑपोजिट बातों की है। इसी वजह से इस दुनिया में ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दोनों ही मौजूद हैं। इनके नाम से ही जाहिर है कि आपका alter ego कौन सी दुनिया से जुड़ा हुआ है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दुनिया वह है जहां आप ग्रो करते हैं। ऑर्डिनरी दुनिया वह जगह है जहां आपका कोर सेल्फ आपके डाउट और डर की वजह से फंस जाता है। एक ऑर्डिनरी दुनिया में आपको लगता है जैसे आपका कोई कंट्रोल नहीं है। ऑर्डिनरी दुनिया और उसके लेयर आप पर जबरदस्त नेगेटिव असर डाल सकते हैं। पहली लेयर आपको यह सोचने पर मजबूर करती है कि आप किसी चीज के लायक नहीं हैं। दूसरी लेयर आपको अपने पास की झलक दिखाती है जो ये कहती है कि आपने कभी खुद पर भरोसा नहीं किया और यही कॉन्फिडेंस की कमी आपको हमेशा फेल करती रहेगी। तीसरी लेयर यह कहती है कि आप जो कुछ भी चाहते हैं उसे पाने के लिए आपके पास नॉलेज और स्किल की कमी है।
आखिरी लेयर, फील्ड ऑफ प्ले, आपको इस बारे में सोचने पर मजबूर कर देगी कि अगर आप नाकाम होते हैं तो लोग आपको फेल होते हुए देखेंगे। इस वजह से आपको कोशिश करने में भी शर्म आएगी। Defining your super powers and crafting the name. सब सुपर हीरो को पसंद करते हैं। ऐसे सुपर हीरो हवा के बीच में बुलेट को रोक देते हैं, वे उड़ सकते हैं, पानी के अंदर सांस ले सकते हैं, बुरे लोगों को मार सकते हैं और उन्हें एक चोट तक नहीं लगती। अगर आप उनकी कॉपी करने की कोशिश करेंगे तो यह नामुमकिन है और यह बहुत फनी लगेगा। लेकिन फिर alter ego आखिर किस लिए होता है? इसका फायदा यह है कि बेशक आप गोलियों को नहीं रोक पाएंगे या पानी के अंदर सांस भी नहीं ले पाएंगे, लेकिन आपका alter ego कम पावरफुल नहीं होता। ये आपके डिसीजन लेने में डर, क्रिटिसाइज करने की और टालमटोल करने की आदत को भगा सकता है। आपका alter ego आपका सुपर पावर होता है, लेकिन असल में आपको किन सुपर पावर की जरूरत होती है? ऑफ कोर्स ये सब आप पर डिपेंड करता है। एग्जाम्पल के लिए, किसी बिजनेस करने वाले के alter ego में कॉन्फिडेंस, डिसीजन लेने की क्लियर सोच और समझदारी का पावर है। आपका सुपर पावर भी आपके हालात के हिसाब से होना चाहिए और वहां काम आना चाहिए जहां आपको इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। यहाँ हम बात करेंगे कि आप अपने alter ego के सुपर पावर को कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले सुपर पावर के साथ शुरू कीजिए। इसके लिए सबसे आसान तरीका है अपने लिए किसी एडजेक्टिव की तलाश करना। जब आपको अपने alter ego की सबसे ज्यादा जरूरत होती है तो आप खुद के लिए कौन सा एडजेक्टिव यानी शब्द पसंद करेंगे? क्या आप बहादुर बनना चाहते हैं, अनेक बनना चाहते हैं या फिर शांत बने रहेंगे? आप किसी ऐसे शख्स के बारे में भी सोच सकते हैं जिसके पास वो खासियत है जो आपको पसंद है। क्या यह शख्स डिसिप्लिन्ड है? क्या वह स्मार्ट है? क्या आप इस शख्सियत से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं? एग्जाम्पल के लिए जूलिया को लीजिए। वह चुपचाप रहने वाली इंसान है जो आसानी से दोस्तों के प्रेशर में आ जाती है। वह इसे बदलना चाहती थी और अपने फैसलों पर कायम रहना चाहती थी। इसलिए जूलिया शेर की तरह स्ट्रॉन्ग बनना चाहती थी क्योंकि शेर को एक निडर जानवर माना जाता है। लेकिन बाद में जूलिया को शेर को चुनना सही नहीं लगा क्योंकि वह शेर के साथ खुद को जोड़कर नहीं देख पाई। ये उसे सूट नहीं कर रहा था। लेकिन फिर उसने हिरण के बारे में सोचा। हिरण आमतौर पर शांत रहता है, लेकिन साथ ही यह जमीन पर मजबूती से खड़ा होता है। याद रखिए, आपको किसी ऐसे शख्स या जानवर को चुनना चाहिए जिससे आप खुद को जोड़कर देख सकते हैं, उससे कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, किसी ऐसे शख्स या चीज को चुनिए जिसे आप पसंद करते हैं। यह पहले स्टेप के जैसा ही है, लेकिन यह और ज्यादा गहरा है। दूसरा स्टेप आपको उस शख्स या जानवर को गहराई और करीब से देखने के लिए एंकरेज करता है। उनकी कौन सी ऐसी खासियत है जिसे आप पसंद करते हैं और अपनाना चाहते हैं? ये शख्स किसी कहानी से निकला इमेजिनरी यानी फिक्शनल करेक्टर भी हो सकता है। क्या आप हैरी पॉटर की बहादुरी को पसंद करते हैं? क्या आपको नैन्सी ड्रू की बुद्धिमानी पसंद है? दूसरे स्टेप का मकसद ये जानना है कि आप कौन सा गुण, कौन सी खासियत पसंद करते हैं, आपका alter ego इन्हें अपना सकता है।
अभी आपको जो भी प्रॉब्लम है उन्हें दूर किया जा सकता अगर आपके पास कुछ ऐसी ही क्वालिटीज का कॉम्बिनेशन होता है ना। इसलिए जिन लोगों या जानवरों के गुणों को आप अपनाना चाहते हैं उनके बारे में जानने के लिए अपना थोड़ा वक्त निकालिए। तीसरा, मान लीजिए कि आप जिन गुणों को, जिस खासियत को अपनाना चाहते हैं वह आपके सामने ही है। ये किसी दोस्त या फैमिली के किसी मेंबर में हो सकती हैं। ये आपके पड़ोसी या क्लासमेट में भी हो सकती हैं। सबसे अच्छा alter ego वह होता है जिसके साथ आपको कनेक्शन का एहसास हो। फिर भी अगर आपको अभी भी ऐसे गुण की पहचान करने में मुश्किल आ रही है तो इन सवालों के बारे में सोचिए। आप जिन लोगों की तारीफ करते हैं वे ऐसा क्या अलग करते हैं? अगर आप अपने काम में अच्छे होते तो आप खुद को कैसे आगे बढ़ाते? अपनी कौन सी खासियत को आगे ले जाते? जब आप इन गुणों की लिस्ट बना लेंगे तो हर एक को करीब से देखिए। ये किसी और को कैसा दिखेगा? ये गुण आपको कैसा लगता है? ये लोगों को कैसा लगेगा? आप अपने alter ego को क्या नाम देना चाहेंगे? कुछ लोग सुपरहीरो के नाम को यूज करते हैं, कुछ जानवर के गुण से इंस्पायर होते हैं। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप अपने alter ego को क्या नाम देंगे। बस ये ध्यान रखिए कि ये आपसे इमोशनली कनेक्ट कर सके। Breathing life into your alter ego. अब जब आप उन गुणों को और लोगों या जानवरों की खासियत को अपनाना चाहते हैं तो यही वक्त है जब आप अपने alter ego को बाहर निकाल सकते हैं। टॉड ने जो पहली टेक्निक बताई वह है ऑब्जर्वर टेक्निक है। इसमें सिर्फ यह विजुअलाइज करना है कि अगर आपके पास उन खासियत की लिस्ट है जिन्हें आप अपनाना चाहते हैं तो आप क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे और क्या महसूस करेंगे, या आप यह विजुअलाइज करते हैं कि आप एक सुपरहीरो हैं या कोई फिक्शनल कैरेक्टर जो आप बनना चाहते हैं। दूसरी टेक्निक है इमर्शन टेक्निक। ये टेक्निक पहली टेक्निक जैसा ही है, लेकिन इसमें आप ऐसे इमेजिन करते हैं जैसे कि आप ही alter ego हैं। इसमें आप अपने माइंड, बॉडी और आत्मा को अपने alter ego में डाल रहे हैं। अगर आपको अपना alter ego बनने में परेशानी हो रही है तो चिंता न करें। टॉड के ऐसे क्लाइंट्स भी थे जो इस परेशानी से स्ट्रगल कर रहे थे। इसके लिए टॉड का एक टिप यह है कि आप उन लोगों के इंटरव्यू देखिए जिनके जैसा आप अपना alter ego बनाना चाहते हैं। अगर यह फिक्शनल शख्स हैं जिसके जैसा आप बनना चाहते हैं तो आपको उसके बारे में ज्यादा पढ़ना चाहिए। अगर यह एक जानवर है तो आपको उसे नेचर में उसके वीडियो को देखना चाहिए। ऐसा करने के पीछे की वजह है कि आप अपने alter ego को सही तरीके से पहचान सके। अपने alter ego में जान डालने का सबसे असरदार तरीका है इसे फील्ड ऑफ प्ले के लेयर्स पर अप्लाई करना। पहली लेयर में आप अपने alter ego को अपने कोर सेल्फ के एक हिस्से के रूप में देखकर इसे अपना सकते हैं। आप अपने alter ego में कौन से स्किल, नॉलेज, बिहेवियर, एक्शन और रिएक्शन देखना चाहते हैं। टॉड के एक क्लाइंट को अपना फाइनेंस संभालने से नफरत थी। वह अमीर बनना चाहता था, लेकिन वह पैसा कमाना सीखना नहीं चाहता था।
इसलिए टॉड ने अपने क्लाइंट को की करोड़पतियों के कॉम्बिनेशन की तरह अपना alter ego बनाने के लिए कहा। ये करोड़पति शांत थे और वे पैसे को संभालने के लिए भी तैयार रहते थे। ये उनका एक तरीका था जिससे वह खुद पर यकीन कायम रख सकें कि वह पैसों के मामले में समझदार हैं। टॉड ने अपने क्लाइंट से कहा कि वह खुद को उन करोड़पतियों की तरह बनने का इमेजिन करे जिनकी तरह वह बनना चाहता है। आपको भी अपने alter ego को काम कराने के लिए इसे सबके सामने लाना होगा। अगला, आपका alter ego कैसे काम करेगा? क्या उसका पोस्चर सीधा है? जब वह बोलता है तो क्या करता है? क्या वो तेज आवाज में बोलता है? क्या वह किसी से बात करते वक्त हमेशा आई कांटेक्ट बनाता है? इस तरह उन तौर तरीकों के बारे में सोचिए जो आपके alter ego में होंगे। जब आप किसी की बातों को सही नहीं मानते तो आमतौर पर आप क्या करते हैं? क्या आप चिल्लाते हैं और गुस्सा करते हैं? अगर उस वक्त आपका alter ego होता तो वह क्या करता? क्या वह शांति से उस शख्स की बात से असहमति जताएगा? क्या वह अपना दिमाग शांत रखेगा क्योंकि वही बेहतर होगा? कुछ लोग समझते हैं कि सजना संवरना भी उनके alter ego को बदलने में मदद करता है। अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो एक सक्सेसफुल शख्स किस तरह के कपड़े पहनेगा? क्या वो सूट पहनेगा या हो सकता है कि कपड़ों से उसे कोई फर्क न पड़ता हो और वो बस एक साफ शर्ट और जीन्स पहनना पसंद करता हो। जो भी है, ये आप पर डिपेंड करता है कि आपका alter ego खुद को कैसे सामने लाना चाहता है। दूसरा लेयर यह है कि आप कौन हैं। आपके alter ego का एटीट्यूड, सोच, वैल्यू, नजरिया और उम्मीद किस तरह का है। आप अपने आप से बातें करना शुरू कर सकते हैं और कह सकते हैं कि मेरा alter ego मानता है कि वह एक अच्छा स्पीकर है। बाद में अपनी बात को बदल दीजिए, तब आप कह सकते हैं मेरा alter ego जानता है कि वह एक अच्छा स्पीकर है। ये जानना कि आप किसी चीज में अच्छे हैं बहुत ही पावरफुल होता है। सिर्फ किसी बात को मानना काफी नहीं है, आपको इसे जानना और इस पर भरोसा करना होगा। कंक्लूजन। तो सबसे पहले आपने alter ego के पावर के बारे में जाना। alter ego का होना उनका भी अनरियलिस्टिक यानी अयाली बात नहीं है। आपका alter ego आपको अपनी कई जिम्मेदारियों को बैलेंस करने में हेल्प करता है। ये आपको वह सब हासिल करने में हेल्प करता है जिन्हें आप हासिल करना चाहते हैं। alter ego आपको अपने डाउट और डर को हराने में भी हेल्प करता है। दूसरा, आपने जाना कि ऐसे बहुत से फैक्टर हैं जो आपकी हेल्प करते हैं और कुछ ऐसे हैं जो आपको वह करने से रोकते हैं जिसे आपको करने की जरूरत है। ऐसी बहुत सारी लेयर्स हैं जिनके बारे में आपको सोचने की जरूरत है। पहली लेयर आपकी बताती है कि आप कौन हैं और आपको क्या मोटिवेट करता है।
दूसरी लेयर आपके भरोसे और उम्मीदों से जुड़ी हुई है। तीसरी लेयर में आपकी काबिलियत और आपकी आदतें शामिल हैं। आखिरी लेयर आपका फिजिकल एनवायरनमेंट है। ये सभी लेयर्स या तो आपके काम आ सकते हैं या फिर आपके खिलाफ जा सकते हैं। इसलिए जब भी आपको अपना alter ego बनाना है, आपको इन लेयर्स के बारे सोचने की जरूरत है। चौथा, आपने सीखा कि अपने alter ego को बनाने के लिए पहला स्टेप है अपने सुपर पावर को पहचानना। लोगों की क्या ऐसी खासियत है जिन्हें आप अपनाना चाहते हैं, फिर चाहे वह किसी कहानी से लिए गए लोग हो या फिर असली लोग। कौन से ऐसे जानवर हैं जिनके गुणों को आप खुद में देखना चाहते हैं? यही सब खासियत गुण आगे चलकर आपके सुपर पावर बनेंगे। पांचवा, आपने अपने alter ego को बाहर लाने के अलग अलग तरीकों के बारे में सीखा। एक है ऑब्जर्वर टेक्निक और दूसरा है इमर्शन टेक्निक। हालांकि सबसे बेस्ट तरीका है अपने alter ego को पहले बताए गए अलग अलग लेयर्स के हिसाब से सोचना। आपको अपने alter ego के हर एक इंच को समझना होगा ताकि आपको जब भी इसकी जरूरत हो आप इसका इफेक्टिव तरीके से यूज कर सकें। जिन लोगों ने अपने अपने फील्ड में अपनी पहचान बनाई है वे भी आपकी तरह इंसान हैं। लोग अक्सर इस बात को भूल जाते हैं। इन कामयाब लोगों के कुछ डर, डाउट और कमजोरियां भी होती हैं, लेकिन वे इन सब बातों से आगे निकल जाते हैं क्योंकि वो अपनी मंजिल हासिल करना चाहते हैं। आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। अपना alter ego बनाकर आप अपना बेस्ट वर्जन बन सकते हैं।